गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हम लोग तुलसी दासची की रचना जो रामचरित मानस से ली गई है भरत महिमा शीर्षक के अंतरगत उसका अध्यन करेंगे बच्छों। चलत पयादी खात फल पिता दीन तजी राजू जात मनावन रघुबरही भरत सरिस्को आजू। इसका सबसे पहले हम बच्छों आप लोगों को संदर बता दें क्या लिखेंगे आप लोग। कि प्रस्तुत पद्यांश महकवी गोस्वामी तुलसी दास्त्वार रचित महकाव्य श्री रामचरत मानस से हमारी हिंदी की पाठ्थ पुस्तक के काव्य भाग में संग्रहीत भरत महिमा शीर्षक से अवतरित है। इसमें बच्चों प्रसंग में आप लिखेंगे इसमें भरत जी छोटे भाई शत्रुधन और आयोधिया वासियों के साथ रामचंद्र जी को वन से वापस लोटा कर ले आने के लिए पैदल ही चले जा रहे हैं। आप सब कथा जानते हैं कि रामची को 14 वर्ष का वनवास हुआ था। तो और भरत को राजगद्धी प्राप्त होई थी लेकिन उस राजगद्धी को जो राजदश्रत द्वारा प्रदान की गई थी उसको वो छोड़ करके और कहा जा रहे हैं अपने भाई से मिलने के लिए। तो उसी का इसमें वर्णन है कि वो पैदल ही चले जा रहे हैं। मार की जो वनवासनी वन में रहने वाली जो इस्त्रियां हैं जब उनको देखती हैं तो वे अपने भागद्धे को सराहने लगती। मतलब वो बहुत अपने भागद्धे पर प्रसन होती कि उनका भागद्धे कैसा है। अच्छा है जिसके कारण उनको क्या हुआ हैं। जैसे पवित्र अपावन भाई के दर्शन प्राप्ति हुए हैं। तो उसी का इसमें तुलसी दासची ने बड़ा ही मनोहारी वनन किया है। देखिए चलत पयादी खातफल चलत पयादे पयादे मतलब पैदल ही जो यहां पे जो वन वासनी वन में निवास करने वाली जो इस्तरिया हैं वो आपस में बाच्चित कर रही हैं। और कह रही हैं कि भरग जी जो हैं वो क्या कर रहे हैं। अपने पिता द्वारा लिखाए ना पिता दीन तजी राजू पिता द्वारा दिये गए राज्चे का तियाग करके वो पैदल ही कहा जा रहे हैं। खात फल मतलग कि कंद मूल जो फल है कंद मूल फल खाते हुए शिरी रामचंद्र जी को लिखाए जात मनावर रगुवरी रगुवर रामचंद्र जी के लिए प्रोग हुआ है तो रामचंद्र जी को मनाने के लिए वो जा रहे हैं। इसका बहुत सुंदर वंडन है। उन भरत चीज को लिखा है भरत सरिष को आजू भरत के समान यहां पर कहा जा है भरत समान को कौन है आजू मतल Lion आज उन्हें यहां पर वन वास्नी जो इस्त्रियां है वो कह रही है कि भरत के समान आज कौन है अथार्थ उनके समान जो है तियारगी और अनुरागी याने अपने भाईयों से प्रेम करने वाले और विरागी मतलब कि वो उनको इस बात का लालच नहीं था कि उनको राजपा किसका है राम जी का बड़े भाई का है तो वो उसको त्याग करने वाले विरागी है और त्याग करके ये भगवान के भक्त है मतलब राम जी के वो भक्त है और कौन हो सकता है यहां पर यह कहरे मतलब उनके समान और कोई होई नहीं सकता है भायप भक्ति, भायप मतलब भात्रत्व, भक्ति भरत आचरनों, भरत के का जो आचरन है, वो कैसा है? यहाँ पे इस्त्रियां कहती है कि भरत जी का भात्रत्व भक्ति जो है, भक्ति से परपूर जो आचरन है, वो बहत ही पवित्र है, पावन है. कहत सुनत दुख दूशन हरनू उसको कहने सुनने से व्यक्ति के क्या होते हैं दुख और दूशन यानि दोश वो सब क्या हो जाते हैं हरन हर लिये जाते मतलब कि वो दूर हो जाते हैं जो उनकी कथा को सुनता है उनकी उस आचरण को वो उसको कहने और सुनने से ही दुख और दोश क्या हो जाते हैं दूर हो जाते हैं जो किछु कहब थोर सकी सोई राम बंधु अस काहे न होई यहां पर करें जो किछु कहब जो कुछ भी उनके बारे में कहा जाए जितना भी कहा जाए वो सब क्या है थोड़ सखी, वो हे सखी, वो थोड़ा है, थोड़ा ही है, वो अधिक नई है, राम बंधू, यहाँ पर यह करें, शिरराम के जो भाई, भरत के जैसा भाई, और कोई अन्य कैसे हो सकता है, असकाहे न हो या, तो यह क्या करें खिर भरत के जैसा भाई, भला कोई अन्य कैसे हो सकता, अथार्ट उनके जैसा, इन संसार में और कोई नई हो सकता है, हम सब सानुज भरत ही देखे, सानुज, अनुज यानरे चोटा भाई, भरत के चोटा भाई को नहीं है, शत्त्रुधन, यहाँ पर वो छोटे भाई शत्रुधन सहित भरत जी को देख करके वो अपने आपको धन्य वो मानती है, वो मान लेती ही, वो क्या कह रही है यहाँ पे कि छोटे भाई शत्रुधन सहित भरत जी को देख कर हम सब सभाग्य शाली इस्त्रियों में समलित हो गई है, मतलब उनके दर्शन होने मात्र से ही वो अपने आपको सौबागे सालिस्त्रयों में समलिक मान रही हैं वो कह रही है कि उनके दर्शन करके स्वयम को उन्होंने क्या कर लिया है धन ने कर लिया है सुनी गुनी देखी दसा पच्छिताई कहके जनिनी जोगु सुति नाही सुनी गुनी देखी दसा पच्छिताई यहाँ पे कह रही है कि यह जो है कह रही है कि भरजी के गुण को सुन करके गुणी सुनी याने गुण को सुन करके और उनकी दशा को देख करके वो सब क्या हो रही है इस्त्रियां जो है अपने मन में पच्छताही याने पस्ताती हैं और कहती हैं कैकई जननी कैकई जैसी माता जोगु सुतिनाही मतलब की वो सुतु याने पुत्र के जोगु याने योगे नाही मतलब नहीं है वो भरक जी के गोण को सुनकर और उनकी दशा देखकर विसरी स्त्रियां जो हैं वो अपने मन में पस्ताती हैं और कहती हैं कि कैकई जैसी जो माता है वो भरक जी जैसे पुत्र के योगे नहीं हैं को कह दुशनो राने ही नाहीं हां कोई कहती है उस सक्या आपस में उसमें से एक कह रही है कि दुशनो राने ही नाहीं इसमें रानी का कोई दोश नहीं है विधी सभु कीन हम हमी को दाहिन वो क्या कह रही है कि इसमें कहतीं माता का कोई भी दोस नई है यह सब क्या है विधी विधी याने विधाता सभु कीन यह सब विधाता का किया हुआ है जो कि हमें ही जो दाहिन जो हमारे भी दाहिन याने दाहिने हैं दाहिने का अर्थ है यहां पर अनुकूल से जो हमारे भी अनुकूल है यह क्यों अपने अनुकूल बता रही हैं क्यों यदि यह ऐसा वाक्या नहीं होता तो उन्हें भरत और उ शत्रुधन के दर्शन प्राप्त नहीं होते ही, ऐसा विधाता ने पहले से ही हम लोगों के लिए सोच रखाता है जिसके कराण ऐसा हुआ, मतलब उनका कहने का यह अर्थ है कि रानी का इसमें कोई भी दोश नहीं है, आगे देखिए, कहा हम लोग बेद बिधी ही नहीं, वो अपने आप के लिए कह रही हैं, इस्त्रियां कि हम तो उनके दर्शन हो पाए हैं, अन्ने था हम कहां, लोग बेद बिधी ही नहीं, हम लोग लोग और बेद की मरियादा से हीन, और क्या है लगू कुल, मतलब कि छोटे कुल वाली, निमने कुल वाली, कर्तूती याने कर्म से, मलीनी याने मलिन, अत्तिय मतलब इस्त्रियां हैं, वो कह रही हैं, अपने आप को बता रही हैं, कि हम लोग कैसी हैं, तुछ इस्त्रियां हैं, छोटे कुल की हैं, और हमारी कर्तूती याने हमारी कर्म कैसे हैं, मलिन हैं, लेकिन ये इतना कुछ होन पर भी है उन्हे भरत जी के दर्शन प्राप्तु है तो ये सब इश्वर की कृपा के ही कारण उने पाया है बस ही कुदेश कुगाउं कुबामा आगे कह रही है कि वन्ने प्रांत के बुरे गाउं में कुदेश याने बुरे गाउं में ये क्या हो रही है रहने वाली निवास करती है कुगाउं कुबामा यहाँ पे वो बता रही है कि कुबामा मतलब नीच इस्त्रिया हम लोग कैसी है कि नीच इस्त्रिया है कहा की कुगाउं याने की उनका गाउं भी कैसा है बुरे गाओं की हैं और कुदेश याने वो बुरे देश की हैं अथार्थ वन्ने प्रांत के बुरे गाओं की रहने वाली ये तुछ इस्तरियां हैं कहाँ यह दर्शू पुण्य प्रणामा और कहां यह दर्शन जो भरजी का जो दर्शन है वो पुण्यों का मतलब अच्छे कर्मों का परणाम सरूप ये प्रात्त उन्हें ये पावन दर्शन प्रात्त हुए हैं अस आनंदू अच्छी रिजू प्रती ग्रामा आगे कह रही है कि मानो क्या हुआ है यहाँ पे यह बता रही है कि आनंद और अच्छरज प्रती ग्रामा प्रते एक गाउं में हो रहा है यहाँ तुलसी दासची बता रहे हैं कि मानो लिखाये जनु, जनु मतलब मानो, मरुभूमी, कल्पतरु जामा, मानो रेगिस्तान में, मरुभूमी मतलब रेगिस्तान में, कल्पतरु अगरा आया हो यहां पर बताना चाहे रहे हैं कि ऐसा ही आनंद अस मतलब ऐसा ऐसा ही आनंद और अचरज याने आश्यर प्रती ग्रामा उस वन्निप्रांद की प्रते गाउं में हो रहा है मानो क्या है जनु मतलब मानो रेगिस्तान में कल्प तरू जामा कल्प तरू जम गया हो मतलब ओग आया है तो ये बच्चों रहान फरस्ट जो पद्यांश उसका अर्थ व्याख्या जो है अब हम लोग इसका कावगत स्वंदर देखेंगे इसमें भरत जी की भात्रित्व भत मतलब कि भाई के प्रती जो भक्ति भावना है उसकी पावंता को तुलसिदाश्ची ने सफलता पूरक उसका वर्णर यहां पर किया है भाशा आवधी भाशा है आप सब जान रहें राम श्री राम चाहित मानस जो है आवधी भाशा में लिखा गया है इसको ये समर रखेग क्योंकि ये साहित्य के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है शैली बच्चों ये गे प्रबंधात्मक है अलंकार इसमें अनुप्रास और उत्प्रेक्षा का हुआ है शंत रस है छंद जो है दोखा एवा चौपाई है ये शुरू के जो दो पंग्तिया हो क्या है दोखा और उसके आगे क्या है चौपाई है बच्चों तो ये फस्ट पैरका की व्याठ्या हुई अब हम लोग अगले दोहे का अध्यान करेंगे तेही बासर बसी प्राते ही चले सुमिरू रघुनात राम दरस की लाल सा भरत सरिस सब साथ यहाँ पे बच्चों इसमें संदर तो वैसे ही रहेगा प्रसंग में बच्चों आप लोगों को बता दें कि प्रस्तुपंतियों में भरत सहित जो है आयोध्या वासी राम जी का जी के दर्शन की उत्सुत्ता श्रधा और भक्ति का सुन्दर यहाँ पे इन्होंने सुन्दर वणन किया है रात्री विश्राम करने के पश्चात ज्यों ही वो लोग क्या कर रहे हैं आगे के और बढ़ते हैं तेवही मंगल शगुन होने लगते हैं मतलब की शुब संकेत होने लगते हैं थोड़ा चलकर केवट जो है वो धूर से ही कामदगिरी परवत को दिखाते हैं केवट जो है वो के इसको दिखा रहे हैं परवत को और परवत का नाम क्या है कामदगिरी उसको दिखाते हैं जिस पर सीता लक्ष्मण सहीत क्या है शिर्राम जो है निवास करते हैं उसका इसम रहे हैं दन्वत करते हैं इसी का इसमें सुन्दर वर्णत तुलसिदास्ची ने किया है देखा जाएं तेही बासर बसी प्रातही चले सुमेर्व रभु नात उस दिन बसी बसी मतलब ठहर कर उस दिन वही ठहर कर प्रातही चोकि रात्री हो गया था तो रात चलते चलते रात्री हो गई तो वहां पर लोग ठहर गये और फिर जब प्राता काल हुआ है तो प्राता काल ही चले सुमेर्व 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 मतलब स्मरण करके किसका रगुनात याने रामचंद्र जी का स्मरण करके कौन कौन चल रहा है भरग जी आगे की उर चले और पीछे पीछे अयोध्या वासी है राम दरस की लालसा भरत सरश सम साथ हैं उनके साथ सभी लोगों में राम के दर्शन की क्या थी लालसा थी मतलब कि उतकट इच्छा लालसा लगी है भरत सरिष सबसाथ, वो सब भरत जी के साथ ही सब दर्शन के लिए जा रहे हैं, इसलिए वे शीग्रही श्री राम के समीर वो पहुँचना चाहे रहे हैं, मंगल सगुन हो लिसब काहू, सब लोगों को मंगल शगुन होने लगे हैं, फरकी ही सुखद विलोचन बाहू और पुरुषों के जो हैं फड़कने लगे हैं क्या चिस विलोचन मतलब होता नेत्र अब बाहू मतलब भुजाएं पुरुषों के दाएनेत्र और इस्त्रियों के बाएनेत्र कहते हैं दाहिना जो फड़कता पुरुषों का तो क्या होता ह शुब कुछ होता है, ऐसा माना जाता है, और इस्त्रियों का जब बाया खड़कता है, तो वो शुब होता है, तो यहां पर लिखा है फरक ही सुखद बिलोचन बाहू, मतलब नेत्र और बाहू फड़कने लगते हैं, किसके? पुरुष और पुर्शों और इस्त्रियों के, प उच्छाओ मतलब उट्सा है, भरत के साथ, जितने समाज, याने जितने भी अयोध्यावासी है, उनमें क्या है? उच्छाओ है, भरत रामजी से मिलने का, ठीक, अपुरु उच्छा है, मिल ही राम हो, मिट ही दुखदा हूँ, कि रामजी से मिल करके, उनके दुख, सब के दूख क्या हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे, करत मनुरत, जस जिये जाके, हाँ, वो अपने-अपने मन में, वैसे ही मनुरत, याने कामना कर रहा है, जिसकी क्या है, जैसी, जस जिये जाके, जिसके हिर्दय में जैसी भावना है वह वैसी ही कामना कर रहा है मतलब कि सब के मन में हिर्दय में विभिन प्रकार की भावनाएं उठ रहे हैं और वैसी ही वह क्या कर रहा है इच्छा कर रहा है कामना कर रहा है मनोरत कर रहा है, जाही सनेह, सुरा सब छाके, हाँ, और सब राम जी के प्रेम से, प्रेम की मद्रा का पान करके, वो क्या है, छक करके पान करे हैं, ठीक है, लिखा है, सब छाके, मतलब कि शिर राम के प्रेम की मद्रा का इन्होंने छक करके, पान करके, मत्वालिक होकर, वो क् जा रहे हैं, राम जी से मिलने के लिए, शिथिल अंग, हाँ, अब जल्दी जल्दी जा रहे हैं, जिसके कारण अंग जो है, उनके क्या हो गया है, शिथिल पड़ गया है, पग मग डगी डोल ही, और जिसके कारण मार्ग में उनके पैर जो है, वो इधर उधर पड़ रही है, विहवल वचन पेम बस बोल ही और सब विहवलता वश विहवल होकर केवल प्रेम पूर्ण पेम मतलब प्रेम प्रेम पूर्ण ही वचन को बोल रहे हैं प्रेम के वशी भूत होकर के कैसे वचन बोल रहे हैं? प्रेम पूर्ण वो वचन बोल रहे हैं राम सखाते ही समय देखावा सैल सिरोमडी सहज सुहावा राम सखा राम के जो मित्र है राम के मित्र कौन है निशाद राज उन्हें वो क्या है लिखा उसी समय दिखाते हैं सैल सिरोमडी परवतों में सर्वोत्तम पर्वत ठीक है पर्वतों में जो सर्वत्तम है उस पर्वत को अथार थे किसको अभी आमने आप लोगों को बताया थे कामद गिरी पर्वत को वो लोग क्या थे मतला कि यह वहाँ पे जो है निशाद राज उन्हें परवतों में सर्वत्तम सवभाविक रूप से अत्यंत जो मनोरम है कैसे हैं सहज सवभाविक रूप से जो अत्यंत मनोहर है उस कामद परवत को दिखाते हैं जासु समीप सरित पर तीरा सिय समेत बस ही दो बीरा बीर दो याने दो दो वीर जो है सीता साहित जहां पर वो बस ही मतला निवास कर रहे हैं जासु समीप सरित पर तीरा देखिए बच्छों यहां पे वर्णन है कि जिसकी पास जासु समी याने जिसके पास सरित पाय तीरा याने पयस्वनी नदी के तीरा याने तट पर सिय याने सीता समेत याने सीता जी सहित दो वीर दो वीर जो है दो वीर कौन है एक श्रीराम और लक्षमण बस ही बस ही मतलब निवास करते हैं देखी कर ही सब दंड प्रणामा वो दूर से ही उनको देख करके सब क्या है दन्वत उन्हें प्रणाम करते हैं कही जय जानकी जीवन रामा यहां पे जानकी जीवन राम जानकी जीवन राम की जय हो ऐसा कह करके वो उनको दन्वत प्रणाम किया है किसको परवत को जो परवत जो दिखाय दे रहा था दूर से उस परवत को देख कर समने क्या क्या है जानकी जीवन राम की जय हो कि नाद के साथ उन्हें उसे दन्वत प्रणाम किया फिर क्या किया प्रेम मगन अस राज समाजू जनू फेरी अवद चले रगुराजू हाँ मानो कौन है अवद याने आयोध्या जो है रगुराजू अथार्श्री राम जो है वो क्या है मालूम हो रहा था कि मानो वो आयोध्या के लिए लौट चले हो प्रेम मगन अस राज समाजू ऐसे है राज समाज के यह सब जो है वह सब राज समाज राम के प्रेम में ऐसा मगन अस अस मतलब ऐसा राज समाज जो है प्रेम में मगन किसके प्रेम में राम चंद्री जी के प्रेम में ऐसा मगन है कि मानो वो क्या हो गया हो मानो राम जी अयोध्या लौट चले हूँ तो ये बच्चो रही इसकी व्यात्राइग इसको दो बार कम से कम सुनियेगा तब आपको अच्छ से आ जाएगा फिर इसका कावगर सौंदर हम लोग देख लिए इसमें बच्चो राम के प्रती भरत और प्रजा के प्रेम का सुन्दर वणनर किया है तुलसिदाश्शी ने भाशा आप सब जाम रहा आवधी है और शैली गे प्रबंधात्मक शैली है और इसमें बच्चो शांत रस है और च आप हम लोग तीसरे पध्यांश का अध्यान करेंगे भरत प्रीमू तेही समय जस तस कही सकल सकई नसेशू कभी ही अगम जिमी ब्रह्म सुखू अहमम मलिन जनेशू बच्चो इसमें जो है इस दोहे में तुलसी जी ने भरत के प्रेम के सम्मुख अपनी कवी प्रतिभा को क्या किया है तुछ बताकर अपनी विनेश लिल्था का पर्ष दिया है कि मतलब उनके प्रेम के आगे भरत जी के प्रेम के आगे उनकी ये जो कावे करने की जो प्रतिभा है वो एकदम तुछ है और अपनी विनेश लिल्था का इनों ने परिचे दिया है आगे उन्होंने वर्णन किया है कि सीता जी रात्री के अंतिम प्रहर में क्या करती हैं बुरा सपना देखती हैं और वर उस सपन को शेर राम जी को सुनाती हैं और उस सपन को सुनकर राम जी जी क्या होते हैं चिंतित हो जाते हैं उसका इसमें वर्णन है भरति प्रेमु तेही समय जस तस कही सकैना सेशु सेशु मतलब अचोता शेशना कभिही अगम जिमे ब्रह्म सुखु ब्रह्म सुखु मतलब ब्रह्मानन्द अह मम अह मतलब अहंकार मम मतलब ममता मलिन जनेशु यहां गोस्वामी तुलसी दाश्ची कहते हैं कि उस समय तेही समय याने उस समय भरत जी के मन में जैसा प्रेम था जस भरत प्रेमू याने भरत जी के मन में जैसा प्रेम था तह कही सकई न सेशु उसका वर्णन हजार मुख वाले जो शेशनाग भी नहीं कर सकते हैं ठीक है उसका वर्णन क्या है सेशु यानि शेशनाग शेशनाग आप सब जानते हैं उनके कितने मुख हैं हजार मुख वाले शेशनाग भी नहीं कर सकते हैं उनके प्रेम का वर्णन कभी अगम जिमी ब्रह्म सुखु यहां पर कह रहे हैं कि फिर मुझ कवी के लिए तो यह विश्य क्या है वैसे ही अगम मतलब जहां पहुंचा ना जा सके अगम और क्या है दुश्च प्राप्पे है मतलब कि उसको कटनाई से भी प्राप्प नहीं किया जा सकता उस विश्य का वंणन करना तो उसके लिए यह कह रहे हैं कि मुझ कवी के लिए यह विश्य वैसे ही अगम और दुश्च प्राप्पे है जैसे क्या है अहंकार अहं याने एहंकार मम याने मम्ता से मलिन याने ब्रह्मानंद की प्रात्ती जासे कोई एहंकारी व्यक्ती हो और जो ममता याने मोह माया से मलिन जो है व्यक्ती है वो जैसे ब्रह्मानंद को प्रत नहीं कर सकता हει वैसे ही फसा हुआ व्यक्ति जो है उईश्वर का साक्षतकार नहीं कर सकता उसी प्रकार मैं भी भरत जी के उस सम्पूर गुणों का सम्पूर प्रेम का वर्णन नहीं कर सकता इसको इसमें इन्होंने बताने के प्रयास किया है सकल सनेह सिथिल रगुवर के गए कोस दूई दिनकर ढरके यहाँ पे है वर्णन के उस समय शिरराम के अत्यधिक स्नेह से शिथिल जो है स्नेह से शिथिल किसके रगुवर के अथा शिरराम के अत्यधिक स्नेह से शिथिल जो है जो भरत जी है गए कोस दूई केवल दो कोस की ही दूरी उन्होंने अभी तैकी थी कब दिनकर ढरके याने सूर के ढलने तक केवल दो कोस की ही दूरी उन्होंने वो तैट कर सके थे जलू थलू देखी बसे निसी बीते कीन गवन रगुनात पिरीते यहां आगे वन्णन है कि उन्होंने क्या किया जल और थल याने जल और इस थल को देखी याने उसकी समुचित उपलब्धता को देखकर निसी बीते याने रात्री बिताई निसी निसी मतलब रात चीक है जल और थल की समुचित उपलब्धता को देखकर के उन्होंने क्या किया रात बिताई कीन गवन रगुनात पिरीते और फिर शिरी राम रगुनात याने शिर राम से मिलने के लिए क्या किया प्रस्थान किया पहले वो क्या करते हैं रात को बिताते हैं वहाँ पे और फिर राम से मिलने के लिए वो प्रस्थान उन्होंने कर दिया उखा राम जनिनी अवशेशा इधर शिरी राम जो है रजनी अवशेशा रजनी मतलब रात्री के अब शेशा मतलब शेश रहते ही, जागे वो जाग गए, सिए सपन अस देखा, तभी सीता जी ने एक ऐसा अपन याने स्वपन देखा, सहित समाज भरत जनो आए, वो क्या स्वपन देखी, कि समाज सहित, मनो भरत जी क्या है, समाज सहित आए हुए है, मानो, जनो मतलब मानो, मानो भरत जी क्या है, यहाँ पर समाज सहित आए हुए है, नाथ वियोग ताप तन ताए, नाथ याने प्रभू, प्रभू के वियोग के ताप याने अगनी में तन ताए, उनका शरीर जो है, वो क्या हुरा है, जल रहा है, मतलब कि वो भरत जी, रामचंद्र जी से दूर है, ठीक है, जिसके कारण वो वियोग आवस्था में हैं, और वियोग के कारण, उनका शरीर जो है, वो क्या हुरा है, जल रहा है, शकल मलिनमन दीन दुखारी, देखी सासो आन अनुहारी, यहाँ पे वर्णन है, कि उनके साथ आए हुए, सबही लोगों, उनके साथ आए हुए सबही लोगों के मुख क्या है, कैसे हैं, मलिन हैं, सबके मुख कैसे हैं, दिखाए सकल मलिन, मन दीन दुखारी, उनके सबके मुख कैसे मलिन हैं, और दीन हीन से, सबके मन अत्यधिक दुखी हैं, अत्यधिक दुखी मन है, मन जो है अत्यधिक दुखी है, देखी सासू आन अनुखारी, मैंने उनके साथ आई हुई, आगे कह रही हैं, कि मैंने उनके साथ आई हुई, सासू को भी, है वह अकेले नहीं है सात्म को है सास है याने रामचंद्र जी की माता माताएं हैं तो आई सासू को को भी दूसरी ही रूप में देखा है देखी सासू अनुहारी मतलब अन्य वेश में उन्हें यह क्या करती है देखती है confused वो स्वपन में देख रही हैं अब सुनी सिये सपन भरे जल लोचन भय सोच बस सोच विमोचन उनके स्वपन को सुन करके क्या होता है जब वो स्वपन रामचंद्र जी को सुनाती है सीता जी कि उनको सासुओं को उन्होंने कैसे वेश में देखा वे अन्य ही वेश में अथार्थ विद्वा रूप में देखा है तो सीता जी कि इस स्वपन को सुन करके क्या होता है जो रामचंद्र जी हैं उनके नेत्र जो है वो क्या हो जाते हैं जल उसमें आ गए रामचंद्र जी के आँखों में आशू आ गए भाए सोचवसोच बिलोचन हां और वो संसार भर की जो चिंताओं को दूर करने वाले हैं जो कि यहां पर बतायाला है कि यह मतलब चिंता को दूर करने वालेने रामचंद्र और उन्हीं को क्या हो जाती है लखन सपन यहनुक नहूए और क्या रहे हैं की यह सपन कैसा है अच्छा सपन नहीं है कठिन कुचाह सुनाई ही कोई, हाँ कोई अश्यब समचार सुनने को मिलने वाला है, वो क्या कह रहे हैं, कठिन, याने कि जो असानी से ग्रहन ना किया जा सके, ऐसा कच्ठ कर जो है अश्यब समचार सुनने को मिलने वालना है, असकही बंधु समेत नहाने, पूजी पुरारी साधु संवाने, उसके बाद वो क्या करते हैं, यह ऐसा कहने के बाद लक्षमर से, वो ऐसा कहने के बंधु समेत, मतलब कि वो लक्षमर सहित अपने भाई के साथ इसनान करके समेत नहाने, मतलब इसनान करके पूजी पुरारी स पूजा करने के साधू संतो की वंधना करके उनका संमान कीया किसका यह का कर श्रीराम में क्या भाई लक्षमार सहित स्नान करके शिव की पूजा करने के उपरां साधू संतों की वंदना करके उनका क्या क्या सम्मान क्या है इसमें बच्चों यह आपका अवगत सुंदर लिखेंगे कि पुराणिक माननेता है पुराणों में ऐसा बताया गया है कि जो शेश नाग है उसके कितने हजार मुख हैं किन्तु वे भी अब भरत जी के प्रेम कवर वर्णन कर पाने में क्या है अपने आपको असमर्थ पाते हैं यहां पर इन्हों ने भरत जी के प्रेम का बहुत सुंदर वर्णन क्या यह भी आप लेख सकते हैं भाशा लिखेगा अवधी है दोखा और चौपाई छंद है अलंकार में आप उपमा और अनुपरास अलंकार लिखेगा और भाशा जो है अवधी है ठीक है बच्चो इसकी व्याख्या कम सकम दो बार आप सुनिएगा ताकि आपको अच्छो से आ जाए ठीक है इसे चोटे-चोटे प्रश्ण आते हैं ओ आप जब व्याख्या आपको आएगी तो आप उस प्रश्ण का भी उत्तर दे स तेंगे थांक यू